Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम सीखेंगे टू कलर का बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत सा design पैटर्न। ये केवल टू रो की design है फ्रेंड्स, और ये जो है टू कलर का है। तो यहाँ पर देखिए हम वाइट और पिंक कलर का कॉम्बिनेशन लेकर आए हैं। तो चलिए design पैटर्न बनाते हैं। ये design जो है आप बच्चों के Sweater में, लेडीज़ Cardigan में, Cap में, सॉक्स में, किसी भी ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा design पैटर्न है। तो यहाँ देखिए ये design के लिए आपको दो सिलाइयाँ केवल बनानी है। तो यहाँ हम फर्स्ट रो कोई भी बॉर्डर बना लीजिए, बॉर्डर बनाने के बाद आप जो है फर्स्ट रो स्टार्ट कीजिए। तो यहाँ देखिए हम फर्स्ट फंदा बुन के इसके बाद पूरी रो को हमें सीधा सीधा फर्स्ट रो बुना करना है। वैसे समझ लीजिए देखा जाए तो ये दो एक ही सिलाई की design है। तो चलिए design पैटर्न पूरा हम और आप बनाते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बगल में बेल आइकन की घंटी है उसे प्रेस करना नहीं भूलिएगा, जिससे कि हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। और फ्रेंड्स देखिए ये design जो है ना टू के मल्टीपल बनेगा, प्लस टू फंदे लेंगे तो आपका design अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। और यहाँ पर हमने टोटल ट्वेंटी फंदे लिए हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर ये ट्वेंटी फंदे हैं, तो इससे हम फर्स्ट रो को इस तरीके से सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो ये रो वन राइट साइड है। अब देखिए ये बैक साइड है, सेकेंड रो है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे। इसके बाद देखिए वन टू, ये दो फंदे हैं ना, ये पहले ऐसे दो फंदों में एक बार बुनाई करेंगे, इसे ड्रॉप नहीं करेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे और देखिए ऊपर से इस तरीके से सिलाई को डाल के हम दोबारा बुनाई करेंगे और इसके बाद इसे ड्रॉप करेंगे। अब आपको यही रिपीट करना है, धागा आगे लाना है, ये दो फंदे हैं, देखिए ऐसे उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे और देखिए ऐसे ऊपर से नीडल्स को डाल के ऐसे बुन लेंगे, फिर धागा आगे लाएंगे। देखिए दो फंदा है। अब इसमें देखिए एक बार आपको उल्टा इस तरीके से बुनाई करना है, धागा पीछे ले जाएंगे, फिर इसके बाद आप दोबारा इसे सीधा बुनाई करेंगे। कि बहुत ही इजी सा design है फ्रेंड। देखिए धागा आगे लाएंगे, दो फंदों में एक बार बुनाई करेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे और देखिए यहाँ पर दो फंदों में दोबारा आप सीधा बुनाई करेंगे। इसके बाद ड्रॉप कर देंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदों में एक बार ऐसे उल्टा बुनाई करेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, दो फंदों में आप एक बार ऐसे तरीके से सीधा बुनाई कर लेंगे। देखिए धागा आगे लाएंगे, दो फंदों में एक बार उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, दो फंदों में एक बार आप सीधा बुनाई करेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदों में देखिए एक बार आप उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे लेंगे और दोबारा आप सीधा सीधा इस तरीके से बुनेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदों में आप देखिए ऐसे एक बार उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे और देखिए ये सीधा बुन लेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदों में एक बार आप उल्टा बुनेंगे, और देखिए धागा पीछे ले जाएंगे, दो फंदों में एक बार आप सीधा बुनेंगे, धागा आगे लाएंगे, ये साइड का एड स्टिच है, इसको उल्टा बुन लेंगे। तो फ्रेंड देखिए हमारा ये सेकेंड रो कंप्लीट हो गया design पैटर्न का। देखिए कितना प्यारा और खूबसूरत सा ये design बनकर आया है। अब देखिए हमारा यहाँ अब बेस कलर, बेस कलर देखिए हमारा जो ये वाइट रंग है ना, ये इसको अब हम ऐड करेंगे। अब देखिए जी, हम जैसा कि हमने कहा कि केवल दो ही सिलाई की design है, तो यही अब हम वाइट कलर में रिपीट कर लेंगे। तो देखिए हमारा ये फर्स्ट रिपीट पैटर्न है, इसको हम सीधा बुनते हुए इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए design बहुत ही प्यारी है और बहुत ही इजी है। अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको अच्छी ना लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हम कह रहे हैं तो आप करिए, जो आपकी इच्छा हो करिए। कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी ये design कैसी लगी। हम हमेशा आपके लिए डेली एक नई design लेकर आते रहते हैं। और देखिए बहुत ही प्यारी है, देखिए कितना प्यारा सा design है। अब यही देखिए हमें रिपीट करना है। अब ये देखिए सेकेंड रो है, धागा अपनी साइड और ये फर्स्ट फंदा स्लिप करके धागा देखिए अपनी ही साइड रहेगा। और ये दो फंदे हैं ना, देखिए इनको एक बार उल्टा बुनाई करेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे और दो फंदों का एक करेंगे। देखिए बहुत ही इजी है, धागा आगे लाएंगे, दो फंदों को एक बार इस तरीके से बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे और यहाँ पर दो फंदों का एक करेंगे, धागा आगे लाएंगे, देखिए दो फंदों को एक बार उल्टा बुनेंगे और धागा पीछे ले जाएंगे, दो फंदों का एक करेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदों को ऐसे एक करेंगे और धागा पीछे ले जाएंगे, यहाँ पर एक फंद, दो फंदों का एक बार सीधा बुनेंगे, धागा आगे, देखिए दो फंदों में एक बार उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, इसके बाद सीधा बुनेंगे और इसे ड्रॉप कर देंगे, धागा आगे, दो फंदों में उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे और फिर देखिए सीधा बुनेंगे और इसे ड्रॉप कर देंगे, धागा आगे, दो फंदों में एक बार उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे और देखिए इस सीधा बुनेंगे और ड्रॉप कर देंगे, धागा आगे, दो फंदों में एक बार उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, एक बार सीधा बुनेंगे, ड्रॉप कर देंगे, धागा आगे, देखिए दो फंदों में एक बार उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, एक बार सीधा बुनाई करेंगे, ड्रॉप कर देंगे, धागा आगे उल्टा। तो देखिए हमारा ये फोर रो फ्रेंड्स कंप्लीट हो गया है। और देखिए कितनी प्यारी और खूबसूरत सी design बनकर आई है। यही आप वन से लेके टू रो रिपीट करते जाएंगे।
तो फ्रेंड देखिए हमने ये चार सिलाइयाँ और बना ली हैं। तो देखिए design पैटर्न इस तरीके से बनकर आया ये राइट साइड है और देखिए ये बैक साइड है। और बहुत ही इजी तरीके से फ्रेंड्स ये design बन करके कंप्लीट हो जाता है। अगर आपको ये design अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट design के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय।